मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी कोई भी लेटेस्ट रेसीपी आपसे मिसना हो असलाम अलेकुम आज हम बनाएंगे आलू मतर समोसा तो चली इसे बनाना शुरू करते हैं एक बोल में हम मेंदा लेंगे यहाँ पर मैंने दू कप मेंदा लिया है सौद के नुसा नमक एट करेंगे हाफ टी स्पून अजवाइं इसे इस तरह हाँ से क्रस्ट कर लेंगे चार टैबल स्पून गी एट करेंगे यहाँ पर मैंने प्यॉर गी लिया है आप ऑईल भी ले सकते हैं अच्छे से मिलाएंगे गी एट करने से समूसे का लेयर है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा अच्छे से मिलाएंगे इसे पानी से इसका डू रेडि करेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी एट करना है और इसका सकत डू रेडि करेंगे दू हमने रेडि कर लिया है इतना डू रेडि करने में हमने हाफ कोप पानी का यूज गिया है इसे 10 मिनित के लिए सेट होने के लिए रख देंगे पैन हमारा गरम है दो टेबल स्पुन ओईल एड़ करेंगे गार्लिक चिंजर और ग्रीन चिली एड़ करेंगे बारी कटकी हुई एक मिनित तक इसे सौते कर लेंगे बॉइल आलू एड़ करेंगे यहापर मैंने चार बड़ी साइज के आलू को बॉइल कर लिया है और इसे इस तरह मेश करेंगे हाफ कप क्रीन मटरेट करेंगे इसे भी मैंने बॉइल कर लिया था मिला लेंगे इसे भी अच्छे से सौत के नुसान नमा कैट करेंगे वन टीस्पून रोस्टेट जीरा पाउडर वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर वन टीस्पून रेट चिली पाउडर वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर तमाब मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने इसमें बारी कटा वहरा धनिया एड़ करेंगे इसे भी मिला लेंगे आलू की फिलिंग हमारी रेडी है गैस की फ्लेम पन कर देंगे डू हमारी अच्छे से सेट हो गया है इस तरह इसके बॉल्स बनाएंगे और हाथ से इस तरह प्रेस कर देंगे इसे अब इसे हम बेल लेंगे बीच से कट करेंगे इसे और इसके किनारी पर हम पानी लगाएंगे और इससे इस तरह कौन की शेब में फोल्ड कर देंगे जो आलो की फिलिंगे उसे बीच में रखेंगे और इसके किनारी पर भी हम पानी लगा देंगे पानी लगाने से ये फ्राइ करते समय खुलेगा नहीं अच्छे से प्रेस करेंगे इसे इस तरह हम सारे समूसे रेड़ी कर लेंगे सारे समूसे मैंने रेड़ी कर लिये हैं अब हम इसे फ्राइ करेंगे लो फ्लेम पर हमारा ओइल करम है समूसो के एड़ करेंगे पहले इसे लो फ्लैम पर 3-4 मिनिट अख फ्राइ करेंगे और फिर इसे लाइट गुल्डन और क्रिस्पी होने तक मीडियूम फ्लैम पर फ्राइ करेंगे टन करेंगे इसे बहुत अच्छा कलर आया है इसे एक टीस में ले लेंगे तो लीजे अलू मतर समूसे हमारे रेडी हैं आप इसे जरूर ट्राइ करें और मेरी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना पुलें और अपनी दुआओं में याद रखें अला अफ़ेश